यहां पे डेड़ आएक्यू गेम्प्ले लगाया ऑप डेड़ आएक्यू गेम्प्ले लगा के तीन तीन वंदे पकड़ लिए लेकिन उसके ठीक बाद उसके ठीक 10 सेकंड बाद मैं गलत सीन कर बैखता हूँ तो भाई लोग कैसे हो तो यार वेलकम दी बैक बैक दे वेलकम और स्वागत या आपका एक भी राण नियू गलाच सीन से बड़े पड़े पड़े पपजी दो मुवाइल गेमप्ली वीडियो में और इस मैच पे मैं एक डेड़ा एक्यू गेमप्ले इस्तेमाल करता हूँ अब देखो मेरे को बिलकुल भी नहीं पता क्यों लेकिन वो डेड़ा एक्यू गेमप्ले सो में से डेड़ सो बार पक्का पका काम करता है हर बार देख लिया है हर बार वैसे ही करता हूँ और हर बार बंदे ठिल जाते हैं खेर जो भी हो वो डेड़ा एक्वी गेंपले आगे जाके होगा लेकिन फिलाल यार यहां नुवो में आ रखे हैं और लूट के नाम पे गिनी चुनी गन मिली चुकी है और हमारे भाई अभी तक लगबग निहत्ते ही गुम रहे हैं और एक और बंदा निहत्ता है यहां पे आगे खड़ा है और मेरे को सही में विश्वास नहीं उपा रहा है कि एक निहत्ते बंदे को मैंने जाने दिया अब देखो गया वो निहत्ता था लेकिन आते समय बड़ी बड़ी गन लेके आएगा खैर पेटी फिर भी बनेगी पीचा कर रहा हूं प अभी तक हमारे भाई निहत्ता और नंगा भग रहे थे और यहां गुष्टे ही गन लेके निकलते हैं और एक निहत्ते बंदे के चक्कर में यार पूरी की पूरी सुकोड दोड़ते वे आती है कैर पेटी तो पहले ही बन गई थी और इनकी भी पेटी बन गई अब देखो यहां पे यार हेलमेट के नाम पे मेरे पे अभी भी टोपा वाकी है लेकिन ये नहीं की कही साइड में लूट लूट बिल्कुल भी नहीं यहीं सामने भेरा उसमें एक बंदा बैठा पड़ा था तो बस उसके बाहर निकलने का इंतेजार कर रहा हूं और पहले तो मैं उसका पीचा करता हूं फिर ये लोग मेरा पीचा करते हैं और जहां तक मेरे को पता है ये सकाड उस निहत्ते बंदे की बिल्कुल नहीं है ये कोई दूसरी टीम आ गई और इनका एक आखरी बंदा बाकी है जो की पूरी चोड में उपर चलांगे पेला है तो मैं भी उपर चड़ जाता हूं और ये वाला बंदा अपनी आखरी दम तक उचल कूट करता रहा पहले भाई उचलते कूटते दूर से आते हैं उसके बाद उचलते कूटते जमीन पे जाते हैं और अब सीधा लोबी जाएंगे उचलते कूटते और यार मेरे टीमेट की बिलकुल फटके चार हो गई थी तो भाई कंठेनर के अंदर चुपके बैट रखे थे खेर याँ पे मैं धेड़ पेड रिवाइट पेलता हूं और उसके बाद जो भी पेटी पड़ी है लूटना चालू करता हूं और वैसे वी यार ये नोवो खाली हो चुका है गिने चुनई बंदे आते यार लूटी नहीं मिलती आजकल यहाँ पे और हमारे भाई के ऐसे दिना गए हैं कि बॉटो से बखके भाई को कंठेनर के अंदर चुपना पड़ रहा है यह होता है यार जब आप लूट के पीछे बखते हो और हील बिल्कुल भी नहीं करते वैसे हील थी भी नहीं होगी अपने पास खेर इससे पहले कि आगे जाएं और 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 भी पंगेलें हम देट बेट बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वैबसाइट का नाम है वन एक्स बैट जिसके माद से आप कई सारे गेम्स क्रिकेट फुटबॉल बॉलीबॉल बास्केट बॉल और भी कई सारे स्पोर्ट्स या फिर इस्पोर्ट्स पे बैट बूट लगा सकते हूँ साती साथ इसमें आपको साथ जार उपे तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉसिट में अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हूँ जोगी कमेंट सेक्सिओं में दिया गया होगा और इसमें जीते पैसे विड्रॉण करना बहुत है बिल्कुल हल्वे की तरह क्योंकि इसमें पेटियम, पेपाल, गूगल पे, कद्दू पे नजाने क्या क्या है सब कुछ है इसमें तो आप अराम से पैसे भी ड्रॉ कर सकते हूँ तो हाँ यार अगर आपको इस सब चीज का सौक है आप इस आपको ट्राय कर सकते हूँ इसके लिंक कमेट सेक्शूर में होगी, बिल्कुल टूप में और यही होता है जब आप हद से ज़्यादा चौर में रस रूस करते हूँ ठीक यार महेंगे कपड़े लेकिन उपन से तो मताओ अब देखो इधर बाहर से फुटिश रह पाते हैं और मेरी भड़ जाती है अब मैं अपने टीमेट को सुरुआत में बोला था कि यार तुम बोट से डर रहे हो सरम करो डर के कंटेनर के अंदर चुप रहे हो और यहाँ पे यार मेरे साथ ही वो सीन हो जाते हैं देखो यहाँ दो टीम लड़ रही थी उसके बाद दो टीम के लड़ते ही बोट दबा दबाना चालू करते हैं मेरे को लगता है यार फुटिश टैप दबा के आ रहे हैं पका बंदा आ रहा होगा लेकिन यह लोग बोट होते हैं फड़ जाती है लेकिन मेरी अब देखो मेरे को नहीं समझा रहा क्यों लेकिन पबजी के आयवे सालो हो चुके हैं सालो हो चुके उसके बाद भी इन्होंने गेम से बोट नहीं अटाए ठीक है यार दो चार बोट समझता हूँ लेकिन दबा के दबा की है लोग बोट डालते हैं सही बतर हो यार बोटों की वज़ा से मानो या ना मानो गेम का असली मज़ा किरकी रह हो जाता है परिश्टान करके रखते है बोट और जहां तक मेरे को पता है इन लोगों ने पबजी पीसी में भी बोट डालती हैं क्या दिन आ गए हैं खेर जो भी हो अब मैं जाई रहता हूँ अपना डेड़ाइक्यू गेमपले करने और मैं अपने डेड़ाइक्यू गेमपले के रस्ते में ही था लेकिन ये गाड़ी दिख जाती है और ये डिराउप के गने लेके भग चुके हैं तो करना क्या था अंधा पीछा करेंगे और ये रूप यहीं कहीं रुके हैं तो हमको भी यहीं रुकना पड़ेगा अब गाडी में रोक चुका हूँ पूरी चौड में लेकिन बंदे किधर को बैटे पड़े हैं किधर को लेटे पड़े हैं मेरे को कद्दू कुछ नहीं पता मेरे को बस इतना पता है कि भाईया गर के अंदर गुज जाओ क्योंकि बॉट के अलावा अगर बंदा होगा ना बाहर वो सीधा पेटी बनाएगा मौका तक नहीं विलेगा क्यार मैं अंदर गुजता हूँ और दे दबादब गोला बारी चलू होती है वो लोग भी फेकते हैं और मैं भी फेकता हूँ और मेरा फेकना न फेकना एक समान है और मैं आगे घरों में नेड पकका पकका फेकता लेकिन नेड होता ही नहीं है मेरे पे वैसे बढ़िया है यार कम से कम टाइम तो बचेगा सिधा गुज के पेटिया वनाएगे और अपने कई बार साधियों में देखाओगा कि यार बंदे नाचना आई या ना आए जवर दस्ती हाथ पाओ मारते रहते हैं मैं भी वही सीन कर रहा था मतलब वो बंदा खड़े होके मेरे टिमेट की बेटी बनाना चाहता था मैं क्या कर रहा हूँ जवर दस्ती कूदे जा रहा हूँ उसके बाद लेटना भी है मेरे को कैर ऐसे लेटते पड़ते किन मिल जाती है तीनों बंदे ठिल गए अब जा रहा हूँ डेड़ा एकुई गिंपले के लिए अब यहां पे फट चुका है नेट यानि की दो या फिर तीन सो कॉड आपस में लड़ रही है और यार देखो लड़ाई हो रही है तो ज़्यादा था टैम 90 पर 30 सा टैम यार बंदे चट पे चड़े होते हैं तो मैं भी जड़ा उपर जाता हूँ देखने की सीन के चल ला है और इधर गोलिया भी चल ली है बंदे भी ठिल रहे हैं लेकिन बंदे है कि इधर वो पता ने चल पा रहा है मतलब भेल किसे रहें ये उपर बैठके खेर जो भी हो देखो अगर मैं यहां पर सीधा चड़ता ना तो मेरी सीधा कोई ने कोई सामने से पीटी बनाता तो यहां पर हम समोक वगेरा करते हैं मैं तो नहीं मैं तो आलसीता हमारा भाई समोक करता है और मैं दे चड़ जाता हूँ और देखो कैसे बैठे पड़े हैं ये लोग उपर तो मैं कुदा फांदी करता हूँ फिर से यहाँ पे डेड़ आइक्यू गेमप्ले लगाया डेड़ आइक्यू गेमप्ले लगा के तीन तीन बंदे पकड़ लिये लेकिन उसके ठीक बाद मैं गलत सीन कर बैठता हूँ ऐसी होता है यार मतलब कुछ ढंका जाता है लगता है कि भई या हम ही हैं हम ही चोड में हैं उसके बाद गलत सीन बैठते हैं और यार यहाँ पे मेरे को रिवाईव होते टेम बहुत डर लग रहा था क्योंकि ये जो छोटी खिड़की भी नहीं यार चज्जा है ना यहां से गूलियां आ जाती है कई बार क्या रिवाइव अगेरा मैं हो गया बंदे ने साइड बैट के पेल दिया था लेकिन अब रिवाइव हो चुके हैं तो यार पेटिया लूगते हैं अब यहांपे मेरा टीमेट दिमाग लगा रहा है कि बंदे किदर थे किदर होंगे बंदे मैं क्या कर रहा हूँ ढेटो की तरह लेटा और दबा के दबा के लूटे जा रहा हूं मतलब रफदार देख रहे थे आप किस रफदार से गोलियां उटाई मजाई टैप आ गया और यहीं होते बंदे और ये वाले भाई मेरे को हलवे में ले लेते हैं बिल्कुल मजाक में कोई इज़्जत ही नहीं है जिन्दगी में मतलब मैं यहां से देख रहा हूं गोली भी चला रहा हूं लेकिन वो बंदा अपनी सनाइपिंग रोक के तयार ही नहीं है मतलब उसको अच्छे से बताता कि यार मैं एक सस्ता सनय पर हूं खैर गलती से हैट सोट लगी जाता है और वो नदी किनारे वाला बंदा किसी को नोक तो जरूर करता है लेकिन किदर पता नहीं चल पाता बस इतना पता है कि ठीक सामने घर पे बंदा बैठा पड़ा है और मेरा नेड इतना सस्ता कि पोचो मत यार अब तो कसम से बता रहा हूं अब मजाग भी नहीं कर रहा सरम आने लगी है अपने सस्ते नेड देखके यार मन करता है वो जो नदी है न बगल में जाओं और तेरते तेरते ठील जाओं मतलब ऐसा नेड फेका जो घर के अंदर ठकने गया बंदे ठिलना तो बहुत दूर की बात है और अगर आपको लग रहा है कि यार यह सरम नाकता तो आप बहुत गलत हो क्योंकि आपने यह चीज नहीं देखी देखो जराओ और यार मैं सही बता रहा हूँ यह जो सीन मेंने किया ना इस सीन के लिए मेरे पास कोई सब्द नहीं है कोई सब्द नहीं मेरे को नहीं रखता यहर जिंदगी में इस पपजी में इस गेम में यार मेरे से सस्ता नेड मोली कोई करता होगा ऐसे तो देखो मेरे ये नेड और जलती बोतल में कदू कुछ नहीं काड़ते लेकिन जब फड़ते हैं तो होता क्या है अपना ही टीम में ठील जाता है भाई बहुत ही बड़िया और भाई इस बंदे पे कितने नेड और मॉली पड़े हैं मैं देख रहा हूँ यार जब से मैं आया हूँ ये कुछ न कुछ फिक के जा रहा है भाई कुछ और भी उठालो यार नेड बोली की जगा गोलिया उठालो मतलब सही है यार उसका महंगा होगा इसलिए भाई ने भर भर के रखा है अपने बैग में खेर जो भी सीन हूँ आग भी लग जाती है मेरे तो यार हीलिंग पेलता हूँ और आप आगे जाने ही पड़ेगा ठक चुका हूँ मैं या बैटके और आखिर गार जाके इस बंदे की पेटी बन पाती है यार डेड़ आईक्यू करके जो पेला था ना उससे हजार गुना जादा चैन इस बंदे की पेटी बनाने में आया मतलब मैं देख रहूँ यार घर पे बैटा हूँ बंदे की नेड़ खतम ही नहीं हो रहे और उसके चकर में मेरे नेड़ और सस्ते हो रहे हैं और हाँ ये बहाना था यार मतलब उसने तो क्या ही किया मेरे नेट पहले से सस्ते थे क्यर यहाँ आगे से कोई M24 भी पटका रहा था और मेरे ख्याल से ये इसी के टीमेट थे तो इसे पकड़ने के लिए मैं भी आ गया आता हूँ और यहाँ पर पता है मैं क्या कर रहा हूता हूँ जैसी मैंने पहला बंदा नौकिया मैं अपने टीमेट से नेट की भीग मांग रहा हूता हूँ हाँ इतना सारा गलत सीन करने के बाद अपने टीमेट को इठीलाने के बाद नेट मांग रहा हूता हूँ सरब नाम की कोई चीज नहीं है और देखो, ज्यादा किल करने के लिए यार जुंदगी में बस यही करना होता है इधर से उधर भगो, गलत नेट करो, फिर से इधर से उधर भगो, तब तक जबता गेम खतब नो हो जाये या फिर तीस किल न मिल जायर देखो तीस किल मिल जायर तो मस्त कैम्प लगा के बैठो पेटी नी बननी चीए खेर वहां पे मैं पेलता हूँ तीन बंदों को सोचता हूँ कि यार आराम से बैठ के लूटूंगा लेकिन उतने में ही आगे लड़ाईयां भीड़ जाती हैं पेटी तक बन गए किसी की अब देखो ये जगा बिलकुल ओपन है और चोड़ चोड़ में मैं गाड़ी तक लेके नी आता नाजाने वहां से भगते भगते यहां का पहुंच गया कोई हो सावास नी है अब यहां पे मैं रुका होता हूँ क्योंकि भगने से यार कुछ भी हो सकता है मैं उनके भगने का पहले इंतिजार करता हूँ और मेरे सामने से ही एक बंदा उस पीले घर के आसपास गया था तो मैं भी बस यहां पर रुक के इंतिजार कर रहा हूं कि वो बंदा भगे और मैं उसकी पकड़ के पीटी बनाओं अब देखो मैं आपको सचा ही बताता हूं यहां पर मेरे को वोईस ओवर बन करनी चाहिए थी लेकिन सीन क्या यार देखो पिछली बहुत सारी वीडियो बीस मिनट की हैं अगर यह नहीं होगी न अजीब सा लगए यार बीस के बीच में उननी इस अटपटा सा लगता है और यहां पर हमारे भाई बन रखे हुते हैं चहरी ले साप और साप बनने की सजा मिल चुकी है बिल्कुल पेटी बना दी अब यहां पर अगर मेरी सनाइपिंग थोड़ी सी ज्यादा भी नी वोड़ रहा हूं थोड़ी सी महंगी उतियार वो बन्दा ठिल चुगा हो था उसके सर पे हेलमेट तक नहीं है जा तक मेरे को पता है लेकिन मैं सकोब खुलता हूँ और सोट मिस हुजाता है अब यार साप का चकर मोचे टकर खेलना पड़ेगा हम भी ठिल सकते हैं और साप गया कद्दू लेने मेरे को उस बंदे को देखना होगा जिसे पहले नो किया था ग्रोचा से भगते वे पकड़ा था जिसको और लोग भाई इधर पे नेड आना चलो हो जाते हैं वंतला भाई को लेट ना है और लेट के नेड भी करना है अब सीन क्या होता है यार जोन दोका दे जाता है हमेशा की तरह कोई नहीं बात नहीं है लेकिन कुछ अलग होता है इसमें जून मेरे साथ साथ उस बंदे को भी दोका देता है जहां तक मेरे को बता है तो मैं बनाता हूँ दबा के समोक मतलब अभी थोड़ा सनाइपिंग करने की कुशिस करता हूँ फिर बनाता हूँ और मेरे को लगता है यार ये जो सामने साप बना है न ये भी एक महेंगे नेड़ वाला है बाई ने तीन तीन चार चार नेड़ रखे अपने पे खेर हील हूल मैं दबा के पिलता हूँ और टाइम आगया है अब आगे जाने का जो भी हो गयार देखा जाएगा क्या ही कर सकते हैं और यार समोख मैं ऐज़स उज़स करना पड़ेगा ऐज़स तो खहर क्या ही होता है वो भी भगते वे आएगा और में भी भगते वे जाओँगा समोख में लड़ेंगे दोनों और यहां पे मैं इस बंदे की बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इचक करता हूं क्योंकि ये बंदा उटके लडाई करने को आया आप नई तो ज़्यादा तर साप क्या करते हैं लेटे पड़े रहेंगे कुछ साप इतने खतरनाक हुते कि वो जो रोड पड़ी है न वो सिमेंट की रोड जो है बीच में वहाँ पे भी रेंग दिवे आएंगे उटेने का बिलकुल मन नहीं लेकिन इस बंदे पे हेलमेट तक नहीं होता उसके बावजूत भाई लड़ाई लेने के लिए बराबर आते हैं और इस बंदे के साथ भी मैं वही साधी वाले सीन करता हूं पहले छलाग लगाया और उसके बाद जवरदस्ती लेड गया जमीन पे और पेटी बन जाती है और चिकन चुकन होई जाता है तो बस भाई लोग आर आज के उड़े में इतने बहुत बहुत सुक्राइब वीडियो देखने के लिए जाते जाते वो डेड़ा एक्यू गेमपली के लिए आर लाइक ठोकना मत भूलना मतलब देखो आप ट्राइ करके पक्का पक्का देखना उसे देखो जितने भी बार मैंने इस्तेमाल किया है ना लग बाग हर बार मेरे को एक बार भी याद इनियारा जिस बार मेरी पेटी बन गई हुआ से चड़ते वे हर बार काम करता है नजाने क्यू आर उपर छट पे जो बंदे बैटेते उन्हें भी पता होगा कि यहाँ दरवाजे से आ सकते हैं फिर भी कोई चेक नहीं करता खेर जो भी हो आज के वीडियो में इतने भाई लोग यार बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते एक एकस बैट चगाउट करना मत भूलना उसकी लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिलकुल टोप में और अगर आप यहां पे नए हो तो यार करो सबिस्क्राइब और भी ऐसा ही गलत सीन वाले गेमपले डेड़ आईक्यू सस्ते नेट और सस्ती कमेंटरी के लिए तो खर मिलते है यार बाबाई अज वाले लिए को सकते है य formula बाबआ